Hi friends, welcome to my YouTube channel Barot Nandish all in one. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले upcoming sme ipo के बारे में। कंपनी का नाम है baheti recycling industries लिमिटेड। ये ipo ओपन होगा 28 नवंबर 2022 को। तो आज हम इस कंपनी का टोटल एनालिसिस करने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये कंपनी की शुरुआत उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी। baheti recycling industries लिमिटेड एक एल्यूमिनियम रिसाइकलिंग कंपनी है। कंपनी मुख्य रूप से एल्यूमिनियम मिश्र धातुओं को सिलियो के रूप में और एल्यूमिनियम डीऑक्स मिश्र धातुओं को क्यूब, सिलियो, शॉर्ट्स और नोच बार के रूप में बनाने के लिए एल्यूमिनियम धातु आधारित स्क्रैप, कॉपर, जिंक आदि जैसे स्क्रैप सामग्री के व्यापार में लगी हुई है। baheti रिसाइकलिंग इंडस्ट्री के विनिर्माण यूनिट देगाम, गांधीधाम, गुजरात में स्थित है और इसमें एल्यूमिनियम प्रसंस्करण के लिए बारह हजार मीट्रिक टन स्थापित क्षमता है। कंपनी के सम्मानित ग्राहकों में Arcelor Mittal, Nippon Steel India, Tata Steel, Minda Corporation, Sigma Electronic, Sunflag Iron and Steel Company Limited आदि शामिल है। कंपनी भारत में लगभग 12 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में अपने उत्पादकों का विपणन करती है। Baheti recycling industries limited Japan, Canada, USA, चीन, हांगकांग, यूएई, ताइवान आदि में स्थित विदेशी खरीदारों को भी हमारे उत्पाद बेचती है। कंपेटिटिव स्ट्रेंथ के बारे में बात करें तो प्रौद्योगिकी संचालन प्रक्रिया द्वारा समर्थित घरों में निर्माण सुविधा, मानकीकृत उत्पाद की गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए कड़े गुणवत्ता नियंत्रण तंत्र, विविध ग्राहक आधार और हमारे ग्राहकों के साथ दीर्घकालीन संबंध, कच्चे माल की सोर्सिंग के लिए मजबूत और विविध आपूर्तिकर्ता आधार, समर्पित प्रबंधन टीम द्वारा समर्थित अनुभवी प्रमोटर। अब बात करते हैं कंपनी के फाइनेंशियल आंकड़ों के बारे में। टोटल एसेट, टोटल रेवेन्यू और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के आंकड़े लाखों में दिए गए हैं। साल इकतीस मार्च 2020 में कंपनी को 19.19 लाख का प्रॉफिट हुआ था। साल इकतीस मार्च 2020 में कंपनी को सैंतालीस पॉइंट अठहत्तर लाख का प्रॉफिट हुआ था। साल इकतीस मार्च 2022 में कंपनी को दो सौ इक्यानवे पॉइंट अठानवे लाख का प्रॉफिट हुआ था। साल इकतीस मई 2022 में कंपनी को सत्तावन पॉइंट छत्तीस लाख का प्रॉफिट हुआ था। कंपनी का एसेट 2020 के मुकाबले 2022 में बढ़ता दिख रहा है। कंपनी का रेवेन्यू में भी हमें अच्छी खासी बढ़त देखने को मिल रही है। कंपनी के नेटवर्थ और बोरोइंग में भी हमें बढ़त देखने को मिल रही है। कंपनी का फाइनेंशियल रिपोर्ट तो अच्छा है और प्रॉफिटेबल है। कंपनी के इश्यू लाने के उद्देश्य के बारे में बात करें तो मौजूदा विनिर्माण यूनिट का आधुनिकीकरण और विस्तार में करेगी। कार्यशील पूंजी आवश्यकताओं का पूरा करने में कंपनी करने वाली है। सामान्य कॉर्पोरेट उद्देश्यों को पूरा करने में कंपनी करने वाली है। निगम खर्चों को पूरा करने में कंपनी करने वाली है। अब हम जान लेते हैं कंपनी के प्रमोटर कौन है। श्री शंकरलाल बंसीलाल शाह, श्री बालकिशन शंकरलाल शाह और श्री यश शंकर भाई शाह कंपनी के प्रमोटर है। Market maker Hem Finlease private limited company है।
Baheti recycling industries limited ipo की डिटेल्स के बारे में बात करें तो ipo ओपन होगा 28 नवंबर 2022 को, ipo क्लोज होगा 30 नवंबर को। फेस वैल्यू दस रुपए पर शेयर है, प्राइस बैंड है पैंतालीस रुपए पर शेयर। इश्यू की साइज 12.42 करोड़ की है। इस इश्यू 12.42 करोड़ का है। Issue type of fix price issue ipo है। लिस्टिंग एनएससी एसएमई पर होने वाली है। रिटेल कोटा 50% का रखा गया है। Baheti recycling industries limited ipo के टाइम टेबल की बात करें तो ipo की ओपन डेट 28 नवंबर की है। ipo की क्लोजिंग डेट 30 नवंबर की है। ipo का अलॉटमेंट 5 दिसंबर को होने वाला है। पैसे रिफंड की प्रोसेसिंग 6 दिसंबर को होगी। अलॉट हुए शेयर उसके डिबेट अकाउंट में क्रेडिट कर दिए जाएंगे 7 दिसंबर को। ipo की लिस्टिंग 8 दिसंबर को होने वाली है। इश्यू की लॉट साइज की बात करें तो मिनिमम एक लॉट में 3000 शेयर है, उसकी अमाउंट है एक लाख पैंतीस हजार। मैक्सिमम एक लॉट में 3000 शेयर है, उसकी अमाउंट है एक लाख पैंतीस हजार। baheti recycling ipo के प्रमोटर होल्डिंग के बारे में बात करें तो प्री इश्यू की शेयर होल्डिंग निन्यानवे पॉइंट अठानवे परसेंट की है, जो लिस्टिंग होने के बाद पोस्ट इश्यू की शेयर होल्डिंग तिहत्तर पॉइंट सैंतीस परसेंट की रहने वाली है। ipo का रजिस्ट्रार है Purva share justice India private limited. Company के लीड मैनेजर है हेम सिक्योरिटीज लिमिटेड। कंपनी की पीयर कंपैरिजन और वैल्यूएशन के बारे में बात करें तो baheti recycling ipo जैसी दो कंपनियां शेयर बाजार में पहले से ही लिस्टेड है। इनमें अरफिन इंडिया और नूपुर रिसाइकलर्स कंपनी शामिल है। Baheti recycling company total income के मुकाबले अरफिन इंडिया से छोटी और नूपुर रिसाइकलर्स से बड़ी कंपनी है। इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो वर्ष 2021-22 के आमदनी अनुसार 11.70 का है, जो अरफिन इंडिया और नूपुर रिसाइकलर से सस्ता है। कंपनी की प्राइस टू बुक वैल्यू 2.05 की है। कंपनी की वैल्यूएशन पीयर कंपैरिजन के मुकाबले ना ही सस्ती ना ही महंगी, बराबर की लगाई गई है। तो गाइज आपकी इस ipo के बारे में क्या राय है वो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। ऐसे में ipo में जो लोग रिस्क उठा सकते हैं, जो लोग फाइनेंशियल स्ट्रांग हो, जो लोग नुकसान को होल्ड कर सकते हैं, वे ही इस ipo में अपने रिस्क और अपने नॉलेज पे ipo में अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले आपके ब्रोकर और फाइनेंशियल एक्सपर्ट की सलाह जरूर लें। ये वीडियो मैंने इंफॉर्मेशन और नॉलेज पर्पस के लिए बनाया है, आखिरी फैसला आपका होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और नई अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।